महारानी एलजाब्यत के पुत्र प्रिंस चार्ल्स अगले राष्ट्रमंडल प्रमुख होंगे। राष्ट्रमंडल के सभी नेताओं ने इस पर अपनी सहमती जताई है। महारानी एलजाब्यत ने गुरवार को अपनी इच्छ बताई थी कि वे अपनी बेटी को एक तिन इस पद पर देखना चाहती है। महारानी एलजाब्यत ने कहा था कि येवन शानुगत नहीं है, लेकिन उनकी इच्छा है कि प्रिंस उनके उत्तराधिकारी बने। खबरों के अनुसार, उनत्त वर्षी व्यज के प्रिंस त्रेपन सद से राष्टमंडल के आगले प्रमुख होंगे। ऐसा माना जा रहा है कि ये फैसला महारानी एलजाब्यत विती के एक घरवा ट्रलू चेंबर में हुए रिट्रीट में लिया गया। प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी भी इस रिट्रीट के दोरान बहा मौझूद थे। बता देख कि राष्टमंडल का ये देशों से बना दुनिया के सबसे पुर प्रवतेह सयुक्त राजशाही के उपनिवेश या परिराज्य हुआ करती थे। ये पद केवल एक रितिस्पद पद है जिसके पदाधिकारी का इस संगचन के दैनिक कारियों में किसी भी प्रकार की कोई भूमिका नहीं है। इस पद के कारेकाल के कोई समय सीमा नहीं है औ और परमपरागत रूप से इस पदव उत्पात को प्रिटिश संप्रभू पर नहीं किया गया है।